Taiwan के राष्ट्रपति के अमेरिका दौरे पर चीन ने दी प्रतिक्रिया की धमकी। Taiwan की राष्ट्रपति Tsai ing wen ने बुधवार को कैलिफोर्निया में अपने ठहराव के दौरान यूएस हाउस के स्पीकर Kevin McCarthy के साथ मुलाकात के लिए आभार व्यक्त किया। उसने कहा कि इससे पता चलता है कि उसका द्वीप अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अलग थलग नहीं था और गलियारे के दोनों ओर के राजनेताओं ने उसका गर्मजोशी से स्वागत किया था। Taiwan के दो आधिकारिक राजनयिक सहयोगियों के घटते बैंड को देखने के लिए त्साई की कैलिफोर्निया यात्रा लैटिन अमेरिका की यात्रा के बाद हुई। सत्तर से अधिक वर्षों के लिए अलग से शासन करने के बावजूद चीन Taiwan को अपने क्षेत्र के हिस्से के रूप में देखता है और यदि आवश्यक हो तो एक दिन इसे जब्त करने की कसम खाई है। बीजिंग ने ताइपे के अन्य देशों के साथ किसी भी आधिकारिक संपर्क पर लंबे समय तक जोर दिया है, जिसमें जोर देकर कहा गया है कि केवल एक चीन है। त्साई और मैक्कार्थी के कैमरों के सामने आने के कुछ घंटों बाद बीजिंग ने संयुक्त राज्य अमेरिका और Taiwan के बीच मिलीभगत के गंभीर रूप से गलत कृत्यों के लिए दृढ़ और प्रभावी प्रतिक्रिया की धमकी दी। एक सावधानीपूर्वक निर्मित कूटनीतिक ठगी के तहत संयुक्त राज्य अमेरिका औपचारिक रूप से सत्तावादी बीजिंग को मान्यता देता है, लेकिन Taiwan का एक महत्वपूर्ण समर्थक है और मजबूत अनौपचारिक और वाणिज्यिक संबंध बनाए रखता है। ताइपे को अमेरिकी कांग्रेस में द्विदलीय समर्थन प्राप्त है और त्साई के नेतृत्व में वाशिंगटन के करीब हो गया है चीन की झुंझलाहट के लिए। Taiwan के लिए समर्थन और चीन की अस्वीकृति उन कुछ मुद्दों में से एक है जो अमेरिका के युद्धरत राजनेताओं को एकजुट करती है। पिछले साल मैक्कार्थी के पूर्ववर्ती डेमोक्रेट Nancy Pelosi दो दशकों में द्वीप का दौरा करने वाले सबसे वरिष्ठ अमेरिकी राजनेता बन गए, जिससे बीजिंग को Taiwan के आसपास के पानी में अपना सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास शुरू करने के लिए प्रेरित किया। मैक्कार्थी, जो अमेरिकी राष्ट्रपति पद के लिए दूसरे स्थान पर हैं, ने कहा कि स्वतंत्रता और लोकतंत्र में एक साझा विश्वास ने एक ऐसे रिश्ते को रेखांकित किया जो स्वतंत्र दुनिया के लिए गहरा महत्व का विषय था। उन्होंने कसम खाई कि Taiwan को अमेरिकी हथियारों की बिक्री जारी रहेगी, जो उन्होंने कहा कि आक्रामकता को दूर करने की एक सिद्ध रणनीति थी। दक्षिणी कैलिफोर्निया में त्साई का पड़ाव ग्वाटेमाला और बेलीज की यात्राओं के बाद आया और न्यूयॉर्क में एक संक्षिप्त पड़ाव के बाद, जहां उनका ध्वज लहराते ताइवानी प्रवासियों द्वारा स्वागत किया गया। त्साई टाइम्स 2024 में Taiwan के राष्ट्रपति के रूप में बाहर हुए और उनकी पार्टी को बीजिंग के करीब देखे जाने वाले विरोधियों से चुनौती का सामना करना पड़ रहा है।
उसने खुद को यथास्थिति के रक्षक के रूप में तैनात किया है वास्तविक, लेकिन अव्यक्त स्वतंत्रता यहाँ तक कि चीन दबाव को बढ़ाता है, सहयोगियों को अवैध शिकार करता है और ताइपे को अलग करने के लिए विदेशी सरकारों पर दबाव डालता है। उन्होंने संवाददाताओं से कहा, यह कोई रहस्य नहीं है कि आज हमने जो शांति बनाए रखी है और जिस लोकतंत्र के निर्माण के लिए हमने कड़ी मेहनत की है, वे अभूतपूर्व चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। हम एक बार फिर खुद को एक ऐसी दुनिया में पाते हैं जहां लोकतंत्र खतरे में है और स्वतंत्रता की रोशनी को चमकते रहने की तात्कालिकता को कम करके नहीं आंका जा सकता है। Taiwan सभी पक्षों द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए आभारी है क्योंकि हम अपनी अनूठी चुनौतियों का सामना करते हैं।